PC gaming is dead. अब मेरी इस स्टेटमेंट को सपोर्ट करने के लिए मैं आपको इस वीडियो के अंदर मल्टीपल रीजंस देने वाला हूं, तुमको सब कुछ समझ आ जाएगा। और अगर मैं तुमको दिखाऊं एक ऐसी चीज जो कि इतनी छोटी है बट तुम इसमें ऑलमोस्ट सारे के सारे पीसी गेम्स खेल सकते हो एंड तुम खेल नहीं सकते भाई, एंजॉय भी कर पाओगे, तो क्या यकीन करोगे इस चीज पे? इस बार मैं वीडियो पे लाइक एम नहीं रखने वाला हूं, बट मैं स्टिल चाहता हूं कि भाई तुम जितना दबा के भर के लाइक देना, ठीक है। और अगर इस टाइप का कंटेंट अच्छा लगता है ना तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूँ। अब ये जो मैंने आपको चीज दिखाई है ये है aya neo air and ये क्या है? ये है विंडोज handheld gaming devices. आजकल के टाइम पे बहुत फेमस चल रहे हैं डिवाइसेस, लाइक मल्टीपल ब्रांड्स इस पूरे कुएं में कूद रहे हैं एंड handheld gaming devices बना रहे हैं। बहुत पॉपुलर चल रही है चीज आज के टाइम पे एंड aya neo भी उनमें से एक ऐसा ब्रांड है जो कि स्ट्रिक्टली फोकस करके इन handheld gaming devices को बनाता है। एंड ये बहुत मल्टीपल फॉर्मेट्स के handheld gaming devices बनाते हैं। एंड इनका भी रिसेंटली एक aya neo flip करके भी आया है जो कि निंटेंडो DS जैसा है, तो मैं उसके लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। बॉक्स इसका काफी प्रीमियम है एंड काफी मिनिमलिस्टिक डिजाइन अप्रोच के साथ आता है। Everything is properly packaged and well presented. सबसे पहले तो हमको यहाँ पे देखने को मिलता है aya neo की तरफ से उनका पेपर वर्क, जो कि आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। इसके बाद हमको एक अलग से सेक्शन मिलता है जिसके अंदर यहाँ पे सारी की सारी जो एक्सेसरीज है वो प्रॉपरली पैक कर रखी है and they are well presented. Like यहाँ पे हमको मिलता है 65 वॉट्स का PD charger, type C to type C cable, different wall sockets adapter and यहाँ पे हमको 3 डिफरेंट कंट्रीज के वॉल एडाप्टर्स मिलते हैं। यहाँ पे हमको 2 type C to type A converter मिलते हैं फॉर USB connections. Like अगर आपको माउस या कीबोर्ड कनेक्ट करना है तो आप यूज कर सकते हो, बट इसके अंदर भी मैं थोड़ा डिटेल में बाद में बात करूंगा because मैंने कुछ इश्यूज फेस करे। एंड यहाँ पे हमको लास्ट में मिलता है aya neo air जो कि है पोलर ब्लैक कलर में। इसके अंदर हमको 2 और कलर वेरिएंट्स मिलेंगे जो कि है aurora white and sakura pink. Now जैसे कि aya neo air है उसी तरीके से आता है aya neo air Pro, जो कि आता है एक बेटर APU के साथ, I mean to say way more powerful than Aya Neo Air standard. उसके अंदर हमको मिलती है ज़्यादा बड़ी बैटरी because उस हार्डवेयर को मतलब पूरा अच्छे से पावर देने के लिए एंड लंबे टाइम गेमिंग करने के लिए वो बड़ी बैटरी चाहिए होती है, जिसकी वजह से उसकी ओवरऑल थिकनेस भी बढ़ जाती है एंड अच्छा खासा थिक है वो in comparison to Aya Neo Air standard edition. चलो एक काम करते हैं, इसका साइज कंपैरिजन कर लेते हैं। मेरे पास भी कुछ हैंडल डिवाइसेस है जैसे कि निंटेंडो स्विच, एंड मैं आपको आज के एक मॉडर्न फोन से भी कंपेयर करके दिखाऊंगा कि ये कितना कॉम्पैक्ट है कितना नहीं।
बाकी handheld gaming devices के कंपैरिजन में क्या इसके डायमेंशंस है, उन सब के बारे में बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पे nintendo switch के कंपैरिजन में ये काफी कॉम्पैक्ट है। इवन अगर मैं फोन 2 की बात करूं, I mean to say Nothing Phone 2 की बात करूं, तो यहाँ पे इसकी जो विड्थ है that is very very similar, but अगर हम लेंथ की बात करें तो वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा निकलता है because again एक हैंडहेल्ड डिवाइस है। बट ओवरऑल ये काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट है when compare to the modern handheld scene. Even इसका जो वेट भी है ना that is close to 400 grams and इसका जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है that is very good. And weight distribution की बात कर ही रहा हूं तो इसकी वजह से अगर आप लंबे टाइम के लिए गेमिंग करना चाहते हो ना तो ये बहुत सही रहता है। बट क्या आप एक्चुअली में इस पर लंबे टाइम तक गेमिंग कर सकते हो? इसी के साथ बढ़ते हैं बैटरी सेक्शन की तरफ, जो कि मतलब मेरी मिक्स फीलिंग्स है इसको लेके। नाउ यहाँ पे जो बैटरी है ना that completely depends on multiple factors like wattage, brightness, fan speed and आप एक्चुअली में क्या खेलने वाले हो इस पे। फॉर एग्जाम्पल कि मैंने यहाँ पे एक AAA title चलाया स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस एंड मैंने उसको लगातार खेला फुल वॉटेज पे, जो कि इसकी मैक्सिमम है 15 वॉटेज, 80% ब्राइटनेस पे एंड एक्सट्रीम फैन कर्व पे। तो इसने मुझे मैक्सिमम 50 मिनट्स का बैकअप दिया, जो कि मेरे हिसाब से ठीक था as a first time user. Even अगर आप इंडी गेम्स खेलोगे तो आपको ज्यादा बैकअप मिलेगा, that is मतलब कंप्लीटली अंडरस्टूड। एंड इवन बात करें हम यहाँ पे वॉटेज की, तो गेमिंग सेक्शन में ना आपको थोड़ा डिटेल में बताऊंगा, उसको थोड़ा कान खोल के सुनना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से इसकी बैटरी लाइफ थोड़ी एक्सटेंड कर सकते हो आप, ठीक है। बात करें कि इसको कितना टाइम लगता है चार्ज होने में, तो इसको अराउंड 1 घंटा लगता है फुल चार्ज पे, मतलब 0 to 100 जाने में इसको 1 घंटा लगता है with the given PD charger. 5.5 inch की आपको यहाँ पे डिस्प्ले मिलती है, 1920 by 1080p का रेजोल्यूशन है, एंटी फिंगरप्रिंट क्लेम करता है aya neo, but वो एक्चुअली में है नहीं, मतलब अच्छे खासे फिंगरप्रिंट मैग्नेट है वो, but display looks beautiful, like beautiful. ऐसा मत सोचना कि मुझे पैसे वगैरह भेज दिए गए हैं, बट नहीं यार, सही में इसकी display looks very good because पहली बात तो वो एक एमोलेड डिस्प्ले है, the colours look vibrant, the blacks are deep, which makes the experience better not only for gaming but also अगर आप मीडिया कंजप्शन के दिमाग से ये ले रहे हो ना, it is really really good. Even यहाँ पे जो 1080p videos है they look really sharp because इस डिस्प्ले का जो PPI है that is very good. And even अगर आप यहाँ पे 720p पे भी गेमिंग करते हो, जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आप लेटेस्ट AAA titles खेलने वाले हो, तो यहाँ पे बहुत शार्प आउटपुट आपको देखने को मिलता है इवन ऑन 720p resolution. इस डिस्प्ले के जो ब्लैक बॉर्डर्स हैं they are not so thin, but ठीक है, काम चलाया जा सकता है। इसके अंदर मिलती है हमको 60 हर्ट्ज की डिस्प्ले, जो कि मैं बोलूंगा कि सही है अकॉर्डिंग टू the hardware जो कि हमको मिलता है, because वो मैं ठीक बोलूंगा, एंट्री लेवल बोलूंगा। बट बात करें इसके कलर गैमेट की, that is really wide because हमको यहाँ पे मिलता है 100% sRGB coverage, 96% Adobe RGB and 100% DCI-P3 coverage. Even इसकी जो ब्राइटनेस है that goes up to 410 nits on 100% brightness level. और इसी के साथ बात कर लेते हैं यहाँ पे इसके स्पेक्स के बारे में। इसके अंदर हमको मिलता है AMD के Ryzen 5 5560U, जो कि एक 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है, एंड आता है 6 इंटीग्रेटेड GPU cores के साथ। ये जो Ryzen 5 5560U है ये एक Zen 3 based processor है एंड यहाँ पे इसकी जो क्लॉक स्पीड्स वगैरह है वो आप गेमिंग टाइम पे देख सकते हो। रैम की बात करें तो हमको मिलती है 16 GB की LPDDR4X 4266 MHz की रैम एंड यहाँ पे इसके अंदर दो स्टोरेज ऑप्शंस आते हैं जो कि 256 GB and 512 GB। मेरे पास 512 GB है। जस्ट इन केस अगर आप सोच रहे हो कि आप लैपटॉप को जैसे खोल के उसके अंदर एक M.2 डाल देते हो, इतना आसान होने वाला है, not at all भाई। मैंने लिटरली इसकी कुछ वीडियोस वगैरह देखी हैं, वहाँ पे जो इंटरनल्स है ना वो इतने कॉम्प्लेक्स है, इतने कॉम्प्लेक्स है कि अगर आप सोच भी रहे हो ना कि चलो हम 256 GB ले लेते हैं एंड हम बाद में चल के इसमें 1 टेराबाइट के M.2 लगा देंगे, not possible, because आपको इतना डीप जाना पड़ेगा ना, जो कि लिटरली कुछ चीज़ें खराब कर सकता है। तो मत सोचना। उसको एक्सटेंड करने के लिए स्टोरेज के लिए you have a micro SD card slot. अब यहाँ पे गेमिंग बेंचमार्क्स कंडक्ट करते टाइम जो भी सेटिंग्स वगैरह थी वो मैंने आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दी है। एंड यहाँ पे जो सबसे पहला गेम है वो है साइबरपंक 2077। मैंने यहाँ पे मोस्टली AAA titles को इंक्लूड करा है जिसकी वजह से आपको इसकी औकात पता लग जाए। एंड यहाँ पे इस गेम को मैंने बेंचमार्क करा है ऑन 720p resolution. Settings मैंने लो रखी है एंड मैंने यहाँ पे अपस्केलिंग टेक का भी यूज करा है जो कि है AMD FSR 2.1। यहाँ पे मैंने बैलेंस सेटिंग पे आपको रिकमेंड करूंगा चलाने का, because आपको यहाँ पे विजुअल क्वालिटी भी अच्छी मिलती है एंड यहाँ पे FPS वगैरह भी अच्छे मिलते हैं। But just in case you are wondering कि यहाँ पे डिफरेंट सेटिंग्स पे किस तरीके से परफॉर्मेंस देता है FSR 2.1 पे, तो ये आपके सामने स्क्रीन पे सारे बेंचमार्क्स मैंने कर रखे हैं। 1080p resolution is very tough because Cyberpunk 2077 बहुत डिमांडिंग गेम है एंड 5560U in demands को पूरा नहीं कर सकता। इसके बाद चलते हैं F1 2022 की तरफ। इसको भी मैंने चलाया है 720p resolution पे। जस्ट इन केस अगर आपको लग रहा है कि यार 1080p पे क्यों नहीं, because possible नहीं है, पॉसिबल है बट परफॉर्मेंस अच्छी नहीं मिलती। बट 720p पे गेम्स बहुत अच्छे दिखते हैं, लाइक बहुत शार्प दिखते हैं, तो आप इस चीज़ में टेंशन मत लेना कि यार आपको 720p पे खेलना पड़ रहा है। ये 5.5 इंच की स्क्रीन है, इसका PPI अच्छा है जिसकी वजह से यहाँ पे 720p पे भी गेम्स शार्प दिखते हैं। इस गेम को मैंने चलाया है मीडियम सेटिंग्स पे एंड मैंने यहाँ पे यूज करा है FSR 2 and यहाँ पे भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसको बैलेंस प्रीसेट पे खेलो। नेक्स्ट गेम जो है वो है गॉड ऑफ वॉर एंड यहाँ पे मैंने इसको चलाया है 720p resolution पे विद लो सेटिंग्स। FSR 2 को मैंने यहाँ पे यूज करा है। क्वालिटी प्रीसेट पे आप इसको खेलना because performance and ultra performance looks really really bad, बिल्कुल भी मत यूज कर लेना उस पर, ऐसा लगता है कि तुम्हारी आंखों का नंबर बढ़ गया है, बहुत ही बुरा दिखता है। तो क्वालिटी पे चला लेना, भले ही 30 FPS के अराउंड का एवरेज मिलेगा बट एटलीस्ट खेल पाओगे। 1080p is tough for this game actually. इसके बाद चलते हैं भाई सबके पसंदीदा चहीते GTA 5 की तरफ। अगर मैं इंक्लूड ना करता मुझे गालियां पड़ती, कोई बात नहीं, बता देता हूँ। 720p पे चलाया है बट हाई सेटिंग्स पे चलाया है because ये 2015-16 का गेम है, तो ये गेम इजीली चल सकता है आपका हाई सेटिंग्स पे। Even 1080p is like normal चला सकते हो आप ऑन नॉर्मल सेटिंग्स एंड अच्छे खासे FPS यहाँ पे अचीव कर सकते हो। 720p resolution पे हाई सेटिंग्स पे एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। इसके बाद जो नेक्स्ट गेम है वो है रेजिडेंट ईवल 4। इसको भी मैंने चलाया है 720p resolution पे with FSR 2 performance mode and यहाँ पे मैंने जो प्रीसेट को यूज करा है वो है प्रायोरिटाइज परफॉर्मेंस एंड यहाँ पे भी हमको अच्छा खासा एक्सपीरियंस मिल जाता है। दो ये लेटेस्ट गेम है बट बहुत अच्छा चल रहा था एंड बहुत कंसिस्टेंट फ्रेम्स मिल रहे थे। एंड यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात थी कि किसी भी गेम के अंदर वो सडन स्पाइक्स नहीं थी, जो कि मुझे बहुत सही लगा because वो एक्सपीरियंस भले 30 मिल रहा है ना बट वो कंसिस्टेंट 30 FPS है, जो कि आपके एक्सपीरियंस को बहुत एनहांस कर देते हैं। इसके बाद चलते हैं हॉगवर्ट्स लेगेसी की तरफ। इसको मैंने चलाया है 1080p resolution में, because 720p resolution पे चल नहीं पा रहा था, I don't know why, but ठीक है। लो सेटिंग्स पे इसको मैंने चलाया है with FSR 2 ultra performance and यहाँ पे हमको 30 FPS average का अचीव हो जाता है। इसके बाद चलते हैं स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस की तरफ एंड इसको भी मैंने चलाया 720p resolution पे, वेरी लो प्रीसेट पे with FSR 2.1 and around 30 FPS average achieve हो जाता है। बट खेलने में बड़ा मजा आता है, जैसे कि मैंने बताया बहुत ही कंसिस्टेंट फ्रेम रेट्स थे। एंड यहाँ पे जो लास्ट गेम है वो है फोर्जा होराइजन 5, 720p पे चलाया है लो सेटिंग्स पे and experience was superb. Like तुमको मजा आ जाएगा, ये गेम दिखने में भी बहुत अच्छा है even on low settings and इसको खेलने में भी उतना ही मजा आता है। अब देखो इस हैंडहेल्ड के चक्रव्यूह में एक चीज तो समझ चुका हूँ कि भाई जितने भी हैंडहेल्ड डिवाइसेस है, लाइक जितने भी विंडोज हैंडहेल्ड डिवाइसेस है, AAA titles को एंजॉय करना है ना तो आपको वो एक एक्सपेरिमेंटेशन वाला प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। लाइक आपको वो trial and error method use करना पड़ेगा कि ये स्पेसिफिक AAA title पे आप कौन सी रेजोल्यूशन पे, कौन सी सेटिंग्स के साथ, कौन सी अपस्केलिंग टेक के साथ, कौन सी वॉटेज पे कितना परफॉर्मेंस निकाल पा रहे हो। वो एक लर्निंग कर्व होता है, आप समझ जाओगे। अभी तो मैं सिर्फ मॉडर्न AAA titles की बात कर रहा हूँ, बट भाई आपने इसको और भी तरीकों से यूज कर सकते हो। सॉरी मैंने भाई बोल दिया, भाइयों की बहनें भी तरीकों से यूज़ कर सकते हो। लाइक इम्यूलेशन वगैरह आप इस पर ईजिली इंजॉय कर पाओगे, इंडी गेम्स आप इंजॉय कर सकते हो। एंड इम्यूलेशन जैसे कि मैंने नाम लिया तो आप Nintendo like PS2, I think बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि आप इन पे कर सकते हो। ये नहीं कि सिर्फ जो PC में गेम खेलते हो वही खेलने, और भी चीज़ें हैं जो कि नॉस्टैल्जिक फील करवाता है, तो आप वो इस पर कर सकते हो। अच्छा, क्योंकि एक स्टैंड अलोन गेमिंग डिवाइस है तो यहाँ पे कैसा परफॉर्म कर रहा है ये चीज़ मैटर नहीं करती, इसके जॉयस्टिक, इसके बटन्स, इसका हैप्टिक फीडबैक, ये सब कैसा है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है जानना। जैसे कि इसका जो जॉयस्टिक्स है ना, they are quite similar to Nintendo Switch, I mean to say feeling के टर्म्स में, बट टेक के टर्म्स में ये थोड़े से अपग्रेडेड है। लाइक nintendo switch के अंदर एक इशू आता है जो कि है ड्रिफ्ट इशू, जो कि निंटेंडो यूजर, मैं खुद भी हूँ एंड मेरे कुछ आसपास वाले दोस्त भी हैं, उनको वो ड्रिफ्ट इश्यूज आए हैं, उसके अंदर वो डेड जोन्स वाला इशू है। बट aya neo ऐसा क्लेम करता है कि इसके अंदर वो डेड जोन वाला इशू नहीं है एंड वो ड्रिफ्ट वाला इशू नहीं है। इवन आप जॉयस्टिक की जो सेंसिटिविटी है उसको आया स्पेस के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो या फिर एडजस्ट कर सकते हो। इवन यहाँ पे जो ट्रिगर्स है ना, they are really good. Like उनका जो ट्रैवल है ना, that is very very deep and वो यूज करता है मैग्नेटिक लेविटेशन कुछ, because जिस तरीके से दो सिमिलर पोल्स रिपेल करते हैं उसी तरीके से ये ट्रिगर काम करता है। I think मैंने साइंस का ये कॉन्सेप्ट सही से समझाया आपको। इवन यहाँ पे जो बटन्स भी है ना वो काफी कंट्रोलर टाइप फील देते हैं। यहाँ पे हमको इवन जायरो फंक्शन भी मिलता है जो कि अगर आप इसको कान पे लगा के बात करना चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पे जो बोटा वाइब्रेशंस है वो भी अच्छी है, उनको आप लाइक एडजस्ट भी कर सकते हो आई स्पेस के थ्रू। चलो बॉडी की बात कर ली जाए।
I mean मेरी नहीं, हैंडहेल्ड डिवाइस की बॉडी की बात कर रहा हूँ। एंड पूरी की पूरी बॉडी प्लास्टिक कंस्ट्रक्शन के साथ आती है। प्लास्टिक कोई चीप क्वालिटी की नहीं है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक मिलती है हमको। गिरा विरा के मत देखना। बात करें कि क्योंकि हैंडहेल्ड गेमिंग डिवाइस है तो वो भी एक एक्सपीरियंस होता है ना, तो कैसा एक्सपीरियंस है? मैं बोलूँगा अच्छा है, बट एक इशू आएगा आपको, वो ये है क्योंकि जब आप गेमिंग करते हो ना इस पर तो ये गर्म हो जाता है। अब जब ये गर्म होगा ना तो इंसानी हाथ है, सिंपल सी बात है, स्वेट आएगी। अब उस स्वेट की वजह से ना थोड़ा सा इशू हो सकता है पकड़ते टाइम, या फिर आप स्लिप कर सकते हैं, because पीछे ना अच्छा शेप तो है, अर्गोनॉमिक शेप तो है, बट कुछ ग्रूव्स वगैरह नहीं है जो कि अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करे। बात करें कि स्वेट आएगी, वो है हीट के वजह से। हीट मैनेजमेंट इसका अच्छा है, लाइक आपने गेमिंग के टाइम पे भी देखा कि इसके जो मैक्सिमम टेम्परेचर है पूरे CPU के, वो मैक्सिमम रीच हो रहे थे 80 डिग्री सेल्सियस, वो भी 30 डिग्री सेल्सियस के एम्बिएंट टेम्परेचर में, which is good. पूरा का पूरा जो क्लॉक स्पीड वगैरह है वो मेंटेन अच्छे से हो पा रही थी एंड परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल रही थी without any hiccups, without any spikes, जो कि अच्छी बात है। That means कि सब कुछ अच्छे से मेंटेन हो पा रहा था। एंड जो हीट मैनेजमेंट है वो इसका अच्छा रहता है, बट लेफ्ट साइड से थोड़ा ज़्यादा गर्म हो जाता है because वहीं पे इसका फैन वगैरह एंड वहीं पे इसका मेन SoC located है, तो इसकी वजह से गर्म वहाँ से थोड़ा जल्दी हो जाएगा and in comparison to right side वाला पार्ट। बट मैनेजमेंट ठीक है, शायद से कुछ लोगों के लिए इशू हो सकता है। aya neo air के टॉप पार्ट की बात करें जहाँ पे हमको ट्रिगर्स लोकेटेड है, वहाँ पे हमको एक ग्लिटर ब्लू टाइप फिनिश मिलता है जो कि बहुत अच्छा लगता है इस पोलर ब्लैक कलर के साथ। ऊपर की साइड पे हमको वही हीट मैनेजमेंट सिस्टम, इसका type C port and even हमको यहाँ पे एक फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलता है, जिसके लिए मैं आपको बोलूंगा कि अपनी इंडेक्स फिंगर को यूज करना। Fingerprint scanner is really responsive and बढ़िया है, मोस्ट ऑफ the time काम करता है इजीली। बॉटम साइड पे बात करें तो हमको यहाँ पे दो स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं जो कि डिसेंट बोलूंगा मैं, एक बार आप सैंपल भी सुन लो इनके।
ਪਿਆਰਿਆਂ ਪਿਆਰ ਛੱਡ ਦੇ, ਜਿਹੜੀ ਨਿੱਤ ਨਵੀਂ ਬਦਲੇ ਤੂੰ ਕਾਰ ਛੱਡ ਦੇ, ਕਾਲੇ ਸੂਰੀ ਆ ਕੇ ਪੁਆੜਾ ਕੋਈ ਛੱਡੂ ਅੱਜ।
एंड इसी के साथ बॉटम साइड पे हमको मिलता है micro SD card slot and यहाँ पे मैंने यूज करा था सैंडिस्क का 512 GB का एक्सट्रीम कार्ड, जिसकी जो स्पीड है वो काफी अच्छी है। एंड मैं भी आपको ये रिकमेंड करूंगा कि जितना फास्ट SD card हो सके उतना फास्ट लेना। I mean to से ये बेस्ट था in terms of speeds to price ratio, इस वजह से मैंने इसको इंक्लूड करा है। और हमको यहाँ पे 3.5 mm का जैक भी मिलता है, जस्ट इन केस अगर आपको हेडफोन्स वगैरह यूज करने हैं। एक नीचे टाइप सी पोर्ट और भी मिलता है फॉर चार्जिंग पर्पसेस, दोनों सेम ही टाइप सी पोर्ट है, कुछ अलग नहीं है। एंड यहाँ पे टॉप साइड पे हमको वॉल्यूम रॉकर्स भी मिलते हैं। अरे यार मैं फैन कर्व की बात कर रहा था ना, एक काम करते हैं, मैंने यहाँ पे डिफरेंट सेटिंग्स पे इसकी फैन को चला के दिखाया, तो एक बार आप सुन लो कि ये कितना लाउड हो जाता है कितना नहीं। एक्सट्रीम पे सबसे लाउड होता है, तो एक बार आप खुद सैंपल सुन लो।
इवन मैंने यहाँ पे इसकी जॉयस्टिक्स के बारे में एक चीज़ बताना भूल गया कि आपको यहाँ पे सिर्फ एक कलर नहीं मिलता, आपको मल्टीपल कलर्स मिलते हैं। तो जस्ट इन केस अगर आप यहाँ पे मल्टीपल कलर्स का चस्का लेना चाहते हो सो आया के सॉफ्टवेयर से, आया स्पेस सॉफ्टवेयर के थ्रू आप यहाँ पे इन सबको कंट्रोल कर सकते हो, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दिया होगा। अब ये है तो एक Windows handheld device, but aya neo अपने एक सॉफ्टवेयर भी डाल के देता है जिसको ये बोलता है आया स्पेस। जब ये मेरे पास पहली बार था तो इसके अंदर आया था आया स्पेस 1, बट आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आया स्पेस 2 को डाउनलोड कर लेना, because आया स्पेस 2 एक काफ़ी वेल पॉलिश्ड प्रोडक्ट है, मतलब सॉफ्टवेयर है, एंड जो हर चीज़ है वो बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से आपके सामने प्रेजेंट कर रखी है। लाइक अगर आप इनिशियली सॉफ्टवेयर को देखोगे ना, आप सब कुछ समझ जाओगे एंड आपको ज़्यादा इधर उधर देखने की ज़रूरत नहीं है। इवन यहाँ पे जब आप पूरा सॉफ्टवेयर के इंटू चले जाते हो तो वहाँ पे आपको गेम्स की बड़ी बड़ी टाइल्स दिखती हैं, जो कि मतलब बताता है कि हाँ भाई ये गेमिंग हैंडल डिवाइस है, ठीक है। बाकी देखो गेम्स को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे वाईफाई का सपोर्ट मिलता है, टू बी स्पेसिफिक वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलता है, ब्लूटूथ 5.2 का भी सपोर्ट आपको मिलता है यहाँ पे। एंड जो मैं बोल रहा था ना कि type C to type A convert आपको मिलता है for mouse and keyboard connectivity. Now मैंने कीबोर्ड तो ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट करा था, बढ़िया काम कर रहा था, बट मैं बात करूँ माउस की, तो जैसे ही मैंने माउस को कनेक्ट करा both in terms of type C connectivity and Bluetooth connectivity, तो जो माउस है ना उसका कर्सर यार विजिबल ही नहीं था। लाइक वो था वहाँ पे, लाइक जब मैं राइट क्लिक कर रहा था तो रिफ्रेश वाला सेक्शन आ रहा था, बट कर्सर नहीं दिख रहा था। तो बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। 50,000 रुपये तक का मिलेगा आपको ये, बट अगर आप मुझसे पूछो कि 50,000 में खरीदना वर्थ it है या फिर नहीं, मैंने पहले बताया था उसकी वीडियो क्यों बनाई, because aya neo की ज़्यादा वीडियोस मैंने देखी नहीं थी एंड ये मेरे लिए भी एक अलग एक्सपीरियंस था, तो मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बनाई जाए। aya neo 50,000 का मिल रहा है, मैंने आपको बता दिया, बट आपको लेना है Asus का ROG Ally। वो इसलिए लेना है because वो मच बेटर डील है। 50,000 रुपये के अंदर आपको ज़्यादा बेटर एंड अपग्रेडेड CPU मिलता है जो कि है Zen 4 based, and even उसके अंदर आपको RDNA 3 based graphics मिलते हैं। उसकी स्क्रीन वगैरह अच्छी है, उसका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी शायद से इससे अच्छा होगा, या फिर उस पर मैं कमेंट नहीं करना चाहता, बट ओवरऑल 50,000 के अंदर hardware wise that is way way more powerful. तो आप ROG Ally की तरफ जा सकते हो एंड बढ़िया लाया यार, मतलब सही था मेरा एक्सपीरियंस था as a beginner, as a initial user of a handheld gaming device, मुझे मज़ा आया सही में। एंड मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ अपनी गेमिंग वगैरह के लिए। शायद से मैं AAA वगैरह ना खेलूँ, बट इम्यूलेशंस वगैरह मैं इसके अंदर ट्राई कर, like PC gaming is not literally dead, but आने वाले टाइम में शायद से जिनको गेमिंग करनी है वो एक PC experience ज़्यादा एक हैंडल डिवाइस पे इन्वेस्ट करना चाहेंगे, ऐसा मैं सोचता हूँ। अगेन दोनों का अपना अपना मज़ा है, PC का अपना अलग मज़ा है, हैंडल का अपना अलग मज़ा है, बट मुझे हैंडल में ज़्यादा मज़ा आया खेलने में, सही बता रहा हूँ मैं। बाकी तो यार मिलते रहेंगे वीडियोस के अंदर।